जय हिंद प्यारे दोस्तों, आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, मगन होंगे और पढ़ाई जोरों शोरों से कर ही रहे होंगे। थंबनेल देखकर आप सब समझ गए होंगे कि आज हम किस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं और क्या-क्या महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। हम पहले आपको बस 10 सेकंड का समय दीजिए, हम आपको बतला देते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हमें गवर्नमेंट जॉब करना है तो इसका रूल्स क्या होता है, इसको फॉलो क्या करना है, इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट जरूरी है, क्या-क्या लेकर नहीं जाना चाहिए आपको एग्जाम सेंटर पे, क्या-क्या लेकर जाना चाहिए। फॉर्म में अगर आप फॉर्म अप्लाई करते वक्त अगर आप स्पेलिंग में, नाम का स्पेलिंग में अगर आप गलती किए हैं तो आपको क्या करना चाहिए, आपका अगर डेट ऑफ बर्थ गलत हो गया है तो आपको क्या करना चाहिए, और आप एग्जाम सेंटर पे जाते हैं तो क्या-क्या आपको डॉक्यूमेंट लेकर जाना है, क्या लेकर आपको नहीं जाना है। हम विशेष करके सभी मुद्दा पे बात करेंगे, आपका एक एक डॉट को हम क्लियर करेंगे। हो सकता है कि वीडियो थोड़ा लंबा बन जाए मेरे प्यारे दोस्तों, लेकिन पूरा डाउट आपका हम क्लियर करेंगे और हम सभी का कमेंट का रिप्लाई भी देते हैं। आपको जो समझ में नहीं आ पाएगा वो आप कमेंट कीजिएगा, हम रिप्लाई जरूर देंगे। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, तो हम लोग आ जाते हैं मुद्दा पे। SSC mts का एग्जाम हो रहा है, बहुत बड़ा एग्जाम होने जा रही है और आप सबको पता है कि 30 सितंबर से लेकर 14 नवंबर तक इसका एग्जाम होगा। एग्जाम बहुत लंबा चलने वाली है। हम एग्जाम सेंटर पे जाके रिव्यू भी करवाते हैं, आप सबको पता ही होगा, डायरेक्ट कैंडिडेट से मिलते हैं और उनसे पूछते हैं कि एग्जाम में कैसा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, किस टॉपिक से ज्यादा आ रहा है और क्या-क्या प्रॉब्लम वहां फेस करना पड़ता है। तो पूरा डिटेल्स में हम आप सबसे बात करेंगे, वीडियो के साथ बने रहिएगा मेरे प्यारे दोस्तों। तो सबसे बड़ी बात आप सब जान जाइए। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं अपनी बातों को और थोड़ा सा समय दीजिएगा। अगर आप गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं तो प्लीज मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबसे निवेदन है कि थोड़ा सा समय दीजिए। थोड़ा समय आपका नेट, कभी-कभी नेट जो है ना आपका एमबी, आपका जीबी, वो अच्छे कामों पर खर्च किया कीजिए। तो चलिए आते हैं। तो आप सबका एडमिट कार्ड आप लोग जानते ही होंगे कि एसएससी जो होता है एग्जाम सेंटर पहले चेक करने का ऑप्शन दे देता है। आप लोग सब लोग अपना अपना एग्जाम डेट और एग्जाम सेंटर चेक कर लिए होंगे, लेकिन एडमिट कार्ड 4 दिन पहले जा, जारी किया जाता है। एग्जाम डेट से 4 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड को जारी कर दिया जाएगा, ये सब बात आप जानते होंगे। तो एडमिट कार्ड कभी भी डाउनलोड कराइएगा तो सबसे पहले इस बात को जान जाइए कलरफुल में आपको डाउनलोड करना है। आप कहिएगा सर कलरफुल में क्यों करेंगे, ब्लैक एंड व्हाइट भी तो चलता है। तो बिल्कुल आपका बिल्कुल सही जवाब है कि ब्लैक एंड व्हाइट भी वहां पर चलता है और ब्लैक एंड व्हाइट भी आप ले जा सकते हैं। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपका कलरफुल होता है, 10 रुपये आप ज्यादा खर्च करके अगर कलरफुल लेके जाते हैं तो वहां पर क्या होता है कि आपका फेस मैच करवाता है। सबसे बहुत एसएससी का एग्जाम को आप नॉर्मल एग्जाम नहीं समझिए, आपका 4 जगह वेरिफिकेशन करता है। एग्जाम हॉल में बैठने से पहले 4 जगह वेरिफिकेशन होता है आपका, कहां कहां पे होता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है, हम सब पे बात करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। तो सबसे पहले जो है आपको क्या करना है कि एडमिट कार्ड को जो है कलरफुल में प्रिंट करा लेना है, ठीक है। एक एडमिट कार्ड को प्रिंट करा, करा लेना है, सिर्फ एक ही एडमिट कार्ड को आपको लेके जाना है। डॉक्यूमेंट सबसे महत्वपूर्ण जानकारी होता है मेरे प्यारे दोस्तों को। एग्जाम सेंटर पर हम देखते हैं कि विद्यार्थी लोग जाते हैं, रोते हुए वहां से आते हैं, एग्जाम वो नहीं दे पाते हैं। आखिर ऐसा क्या हो जाता है? तो किसी का क्या है कि एडमिट कार्ड में नाम ही गलत है, किसी का क्या है कि डेट ऑफ बर्थ गलत है, किसी का क्या है कि स्पेलिंग ही गलत है, ठीक है। तो इस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन पहले सबसे पहले क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट लेकर जाना है, हम इस पर जाते हैं, टॉपिक पे आते हैं। तो सबसे पहले एडमिट कार्ड को तो आपको कलरफुल प्रिंट प्रिंट करा लेना है। और एग्जाम में टाइमिंग में सबसे बड़ी बात समझ आइए मेरे पास प्यारे दोस्तों, एसएससी टाइमिंग में ना बहुत करेक्ट होता है, इतना समझ आइए। एसएससी का टाइमिंग जो होता है ना बहुत हार्ड होता है। आप एग्जाम सेंटर पे बहुत कोशिश कीजिए कि भैया हम दो घंटा पहले वहां पर पहुंचे, दो घंटा पहले जो टाइमिंग रिपोर्टिंग टाइम है ना उससे एक घंटा पहले पहुंचने की कोशिश कीजिए, क्योंकि क्या होता है वहां पर एसएससी एक मिनट अगर आप टाइमिंग से अगर आप लेट आते हैं तो वो गेट को क्लोज कर देता है, आपको एंट्री नहीं दिया जाएगा। हल्का में इस एग्जाम को नहीं लीजिए। और बहुत आपको पता है कि SSC MTS सेंट्रल लेवल का जॉब है और इसमें जो होता है कि बहुत सारी फैसिलिटी भी दिया जाता है। आप सब जानते होंगे कि हवलदार के लिए भी है और एमटीएस के लिए भी है, लेकिन इसको जनरली लोग एमटीएस sscmts लेकर बोलता है। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, तो आपको क्या करना है, डॉक्यूमेंट में आपको क्या क्या ले जाना है। सबसे पहले एडमिट कार्ड कलरफुल में प्रिंट करा लीजिएगा। एडमिट कार्ड कलरफुल में प्रिंट कराने के बाद आपको क्या करना है कि आधार कार्ड ले लेना है। आधार कार्ड आपका अगर नेट से आया हुआ वाला आधार कार्ड है, जैसे कि नेट से नेट से अगर आप डाउनलोड किए हैं तो वो आधार कार्ड का वहां पर वैल्यू नहीं दिया जाता है। क्यों नहीं दिया जाता है? कहिएगा आधार कार्ड तो ओरिजिनल होता है भैया, फिर ऐसा क्यों हो रहा है? तो इसलिए होता है वहां पर क्योंकि जो आधार कार्ड आप नेट, नेट से डाउनलोड करते हैं तो उसमें क्या होता है कि हो सकता है क्यूआर कोड आपका स्कैनिंग ना ले, आपका फोटो फ्रेश नहीं दिख रहा होगा, इसलिए थोड़ा वहां पर दिक्कत करता है। तो इसलिए आपको क्या करना है, अगर आपका पोस्ट माध्यम से अगर आधार कार्ड आया है, पोस्ट के माध्यम से, डाक के माध्यम से अगर आधार कार्ड आया है तो बिल्कुल आप ले जाइए, वहां पर चलेगा। लेकिन आधार, अगर आधार आपका नेट से डाउनलोड किया हुआ है, वो आधार को आप लेके जाते हैं, आधार आपका फ्रेश है, बढ़िया है, फोटो उसमें फ्रेश दिख रहा है आपका, और जो भी उसका स्कैनिंग है, स्कैनिंग वगैरह सब फ्रेश हो रहा है, तो बिल्कुल वहां पर चलेगा। लेकिन वहां पर क्या होता है, कितना सा कैंडिडेट को क्या होता है कि फोटो, बच्चा का फोटो रहता है, फोटो मैच नहीं कर पाता है, तो बहुत सारा बहुत सारा इशू होता है। तो वहां पर आपको क्या करने के लिए बोले, बोलेगा कि ई आधार आप लेके आइए। ई आधार आप समझ पा रहे होंगे, जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे, ई आधार आपको लेके आना है। ई आधार आपको क्या करना है कि आपको लेके जाना है एग्जाम सेंटर पे। ये आधार आप ले लीजिएगा। उसके बाद मेरे प्यारे दोस्तों, ये आधार आप समझ रहे हैं, फुल यहाँ पर जैसे आप देख पा रहे होंगे, फुल ले जाना है, कटा फटा नहीं होना चाहिए। नया आप डाउनलोड करवा लीजिएगा, ऐसे यहाँ पर करवाइएगा कहीं पर दुकान पर तो आपको 10 से 15 रुपया में ये, ये आधार प्रिंट करके दे देगा। लेकिन अगर आप एग्जाम सेंटर पर जाते हैं तो आपको वहां से 100 रुपया 200 रुपया चार्ज कर लेता है, जो भी, जो भी वहां पर साइबर कैब वाले होते हैं, तो भैया उनको कमाना है तो वो आपका फायदा उठा लेगा। सबसे बड़ी बात को समझ गए, ये आधार आपको लेकर जाना है। यार आधार है तो आधार भी रख लीजिए, ये आधार है तो ये आधार भी अपना प्रिंट करा लीजिए, दस पंद्रह रुपया लगेगा। एडमिट कार्ड जब प्रिंट कराइएगा उसी वक्त आपको प्रिंट करवा लेना है ये आधार भी। चलिए अब आ जाते हैं पैन कार्ड। अगर आपके पास पैन कार्ड है तो बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्तों पैन कार्ड आप बिल्कुल लेके जाइए, वो सेंट्रल लेवल का होता है पैन कार्ड, आप लोग जानते ही होंगे, तो पैन कार्ड को भी आप रख लीजिए, पैन कार्ड आपको लेके जाना है। और हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण जानकारी इस बात को भी आप समझने की कोशिश कीजिए कि एडमिट कार्ड में डिस्क्रिप्शन में सब कुछ लिखा हुआ रहता है कि आपको क्या क्या वहां पर लेकर जाना है, क्या क्या आपको नहीं लेकर जाना है। पेन तक आपको लेकर जाने की अनुमति नहीं दिया, दिया जाता है। रफ करने के लिए कागज वगैरह आपको लेकर नहीं जाना है, क्योंकि रफ करने के लिए कागज और पेन एसएससी खुद देता है अंदर में। इस बात को आप डाउट को क्लियर हो गया। और वहां पर लिखा हुआ रहता है एडमिट कार्ड के डिस्क्रिप्शन में आप देखते होंगे तो लिखा हुआ रहता है कि आपके एडमिट कार्ड से मिलता जुलता जो आपके एडमिट कार्ड है उसमें जो आपका डेट ऑफ बर्थ, आपकी माता पिता का जो भी नाम है, उससे सेम टू सेम मिलता जुलता आपके पास दो ऐसा डॉक्यूमेंट होना चाहिए। कौन? तो दो ऐसा डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए जो एडमिट कार्ड से सेम टू सेम मिलता जुलता हो, ऐसा डॉक्यूमेंट आपको, दो डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना चाहिए। दो डॉक्यूमेंट बिल्कुल लेके जाइए।
कौन कौन डॉक्यूमेंट लेके जाना है हम सब बात पर हम बात करेंगे। आपके पास आपको दो दो क्या करना है, दो आपको फोटो भी लेके जाना है, दो आपको फोटो लेके जाना है। देखिए फोटो उनके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर से बता रहे हैं, आप लोग कमेंट भी करते हैं, हम सबका रिप्लाई भी देते हैं। अगर एडमिट कार्ड में स्पष्ट रूप से आपका फोटो दिख रहा है, क्योंकि अब तो फोटो लाइव फोटो लगता है, आप लोग जानते हैं लाइव फोटो लगता है, तो अगर देखिए कि सब कुछ बढ़िया है, एडमिट कार्ड में अगर स्पष्ट रूप से फोटो दिख रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, वहां पर मांगता नहीं, इशू ऐसा नहीं होता है। लेकिन फिर भी अगर आपके पास कोई किसी भी तरह का कोई भी फोटो है तो एक फोटो रख लीजिए, एक फोटो लेके जाइए, अगर है आपके पास उपलब्ध है तो रखने में लेके जाने में क्या लगता है। हो सकता है कभी कभी क्या होता है फोटो स्पष्ट नहीं रहता है, तो फिर से वहां पर फोटो को चिपका कर चिपका कर जो एग्जाम लेने वाले होते हैं वो क्या करते हैं, टीचर लोग एडमिट कार्ड में फोटो को चिपका दे, देता है और चिपकाने के बाद क्या करता है कि साइन मोहर उस पर जो है करके आपको एग्जाम दिलाता है। ठीक है, इस चीज को अभी आप समझ रहे होंगे। तो फोटो आपको ले जाना है, कोई एक फोटो या दो फोटो आप रख लीजिएगा। ठीक है, पैन कार्ड आपको लेकर जाना है। ठीक है, उसके बाद दो फिर से बतला रहे हैं, थोड़ा सा टाइम दे दीजिए भैया प्लीज, कृपया करके पूरा डाउट क्लियर करते हैं। ठीक है, फिर से बतला रहे हैं मेरे प्यारे दोस्तों, आप इतनी बात को समझ जाइए कि दो डॉक्यूमेंट एडमिट कार्ड के अलावा दो डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। जैसे आधार कार्ड है तो पैन कार्ड भी होना चाहिए, पैन कार्ड है तो आधार कार्ड भी होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस है तो आधार कार्ड भी होना चाहिए। ऐसा दो डॉक्यूमेंट आपको लेके जाना है कि वहां पर आपको कोई किसी भी तरह का दिक्कत और परेशानी का सामना न करना पड़े। वहां पर बहुत सारी परेशानी होती है, आप इस वीडियो को पूरा देख के जाइएगा, आप खुद वहां पर देखिएगा कि एग्जाम सेंटर पे जो लोग अभी वीडियो को नहीं देखेंगे, हमको पता है भगा के देखेंगे, नेक्स्ट कर लेंगे, समझ नहीं पाएंगे क्योंकि उनका नेट एमबी जरूरी है। तो देखिएगा आप वहां पर कि क्या होता है कि वो सब कैंडिडेट को देखिएगा कि भैया परेशान होते हैं, एग्जाम नहीं दे पाते हैं, रोते हुए बिलखते हुए बाहर निकल जाते हैं। बहुत अफसोस होता है, बहुत दुख होता है कि वो एग्जाम नहीं दे पाते हैं छोटी छोटी गलती के कारण। तो वो छोटी छोटी कोई गलती आपको नहीं करना है। तो यहां पर आप समझ गए, फोटो ले जाना है, पैन कार्ड ले जाना है, आधार कार्ड ले जाना है। ड्राइविंग लाइसेंस अगर आपके पास है तो बिल्कुल ले जाइए, ड्राइविंग लाइसेंस है तो बिल्कुल ड्राइविंग लाइसेंस ले जाइए। अगर पहचान पत्र है, वोटर आईडी जिसको बोला जाता है, अगर पहचान पत्र है, वोटर आईडी है तो बिल्कुल वो ले जाइए, बिल्कुल ले जाइए, एकदम ले जाइए, उसको भी आप ले जा सकते हैं। अगर पासपोर्ट आपके पास है तो पासपोर्ट तो जनरली बहुत सारे स्टूडेंट के पास नहीं हो पाता है, क्योंकि वो तो लोग दूर सफर करने के लिए सब रखते हैं, फॉरेन कंट्री में जाने के लिए पासपोर्ट रखते हैं, तो पासपोर्ट तो नहीं होगा, लेकिन अगर है तो ले जाइए, बिल्कुल ले जा सकते हैं। अगर ये सब नहीं है आपके पास तो क्या करना है, अगर सिर्फ आपके पास आधार कार्ड ही है तो आप क्या आपका एग्जाम नहीं होगा? बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा। आप कैसे होगा वो बतला देते हैं हम आपको। अगर आधार आधार कार्ड ही है अगर आपके पास, या सिर्फ पैन कार्ड ही है, आधार कार्ड नहीं है, तो आधार कार्ड है तो पैन कार्ड तो होगा ही। तो आपको क्या करना है, सिंपली सी बात समझ आइए कि मेरे प्यारे दोस्तों, आपको मैट्रिक का मार्कशीट लेके जाना है। मैट्रिक का मार्कशीट, आपके भैया ये क्या लोचा है, ये कैसा डॉक्यूमेंट है? मेरे प्यारे दोस्तों, मैट्रिक का मार्कशीट का बहुत ही वैल्यू है। एक स्टूडेंट के लाइफ में मैट्रिक का मार्कशीट बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता है, जो आप नहीं जानते होंगे। आप वहां पर देखिएगा, बहुत सारे कैंडिडेट को बोलेगा कि क्या आप मैट्रिक का मार्कशीट लेके आए हैं, अगर कोई भी डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है, बढ़िया अच्छा सा कोई भी डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है भैया, अगर नाम डेट ऑफ बर्थ मैच करने वाला नहीं है, या हो सकता है किसी तरह का आधार स्कैनिंग आपको वहां पर नहीं कर रहा है, तो आप क्या कीजिएगा, आपका एग्जाम तो नहीं हो पाएगा। इसलिए हम आपको बता देते हैं कि आपको मैट्रिक का मार्कशीट आपको लेकर बहुत जाना जरूरी जरूरी है, एकदम एकदम ले जाए। मैट्रिक का मार्कशीट या मूल प्रमाण पत्र, ये दोनों होता है मैट्रिक का, वो आप ले लीजिए। हाँ, इसमें इस मैटर पर भी बात करेंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक हम चले जाएंगे, पूरा डिटेल्स हम आपको बताते हैं कि आपको क्या करना है। मैट्रिक के लेवल पर फॉर्म भरा है, आप लोग जानते हैं हवलदार और एमटीएस के लिए मैट्रिक लेवल पर फॉर्म भराता है। और इसमें आप सबको पता ही होगा कि एग्जाम आगे भी हम बात करेंगे क्या क्या डॉक्यूमेंट आप क्या क्या नहीं लेके जाना है, वो भी जो जो जैसे हमको समझ में आ रहा है हम पूरा चीज हमको आपको डिटेल्स बतला देते हैं। तो इसमें सबसे बड़ी बात यह भी है कि आप लोग अगर एग्जाम देने के लिए जाते हैं तो हम इस पर वीडियो बनाए हैं, आप देख सकते हैं कि हम इस पर वीडियो बनाए कि आपको एग्जाम कैसे देना है। अगर नया कैंडिडेट है तो, या इससे पहले अगर आप एग्जाम दे चुके हैं तो आपको कैसे एग्जाम देना है, एग्जाम हॉल में क्या क्या प्रोसेस होता है, सेव नेक्स्ट आपका कैसे करना है, एग्जाम रिजल्ट आपको पेंडिंग से बचे उस उसके लिए आपको क्या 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 करना है, पूरा एकदम बढ़िया से हम जानकारी दिए हैं। डिस्क्रिप्शन में हम आपको लिंक डाल देंगे, वहां पर आप जाकर वीडियो को देख लीजिएगा, या यहाँ पर वीडियो जब खत्म होगी ना, ये जब लास्ट होगा तो वीडियो वीडियो को जो है यहाँ पर कोना में वो वीडियो आ जाएगा, उस पर आप टच टच करके आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा कि कैसे कैसे एग्जाम देना है, कैसे कैसे वहां का पूरा प्रोसेस होता है। आप लोग तो जानते होंगे कि मैथ और रीजनिंग क्या है, इसका सिर्फ क्वालिफाई है, लेकिन रिजल्ट आपको कौन दिलाएगा, तो रिजल्ट आपको सिर्फ दिलाता है जीके जीएस और इंग्लिश दिलाता है। तो जीके जीएस इंग्लिश पर आपको पूरा ध्यान देके जाना है, मैथ सिर्फ आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा। मतलब कि सिंपल सी बात है, Math Reasoning आप पूरा जी जान ला के बना दीजिए, कितनों बना दीजिए, क्वालिफाई सिर्फ पास ही होना है आपको। और और जीके जीएस आपका आपका खराब है तो रिजल्ट नहीं आ पाएगी, ये बात जानते ही आप लोग, ठीक है। अगर नहीं जानते तो कमेंट जरूर कीजिएगा, हम रिप्लाई देंगे। चलिए तो आते हैं फिर से अपनाते हैं अपने मुद्दा पे, हमको लोग को क्या क्या लेके जाना है। तो सब बात को आप समझ गए। मैट्रिक का मार्कशीट या मूल प्रमाण पत्र आपको जरूर लेकर जाइएगा मेरे प्यारे दोस्तों, इतना समझ जाइए। मैट्रिक का मार्कशीट या मूल प्रमाण पत्र आपको लेके जाना है, पेन आपको लेके नहीं जाना है, कॉपी आपको नहीं लेके जाना है। और हाँ, अब क्या क्या नहीं लेके जाना है उस पर भी हम लोग आ जाते हैं। क्या क्या लेके जाना तो आप लोग समझ गए। कोई अगर डाउट है तो प्लीज कमेंट कीजिएगा, हम रिप्लाई देंगे। कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए। हम चाहते हैं कि आप सबका एग्जाम बहुत बढ़िया हो, क्योंकि आप लोग तैयारी कर रहे हैं, इसलिए चाहते हैं कि सबका सिलेक्शन हो, वहां पर जाकर रोना धोना लोग ना करे भैया। तो चलिए क्या क्या लेकर नहीं जाना है, तो खासकर लड़की और लड़का दोनों के लिए बतला रहे हैं कि क्या क्या लेकर नहीं जाना चाहिए। तो लड़की के लिए, हमारी महिलाओं माता बहन के लिए उनको क्या करना चाहिए कि उनको जो है से आभूषण जो होता है, आभूषण यानी गहना, ज्वेलरी, श्रृंगार जो होता है, ये सब करके नहीं जाना है, ये सब करके नहीं जाना है। तो आप कहिएगा कि ये सब करके क्यों नहीं जाना है भैया, हम एग्जाम देने जा रहे थे तामझाम करके तो लोग थोड़ा जाता ही है, लेकिन तामझाम आपको नहीं करना है। हमारी बहन जी, आप लोग जो भी हैं, अगर वीडियो को देख रहे हैं, अगर लड़की है तो इस बात को आप ध्यानपूर्वक समझिए। ये जो अंगूठी वगैरह, रिंग वगैरह होता है, बिछिया वगैरह होता है, गर्दन में सोना चांदी, हीरा मोती, झुमका वाली कंगना, ये सब जितना जो होता है ना, ये सब आपको पहन के नहीं जाना है हमारी बहन जी। इसलिए हम आपको बतला रहे हैं कि वहां पर क्या करता है वो आपको आपको निकलवा देता है। अगर आपका कैंडिडेट आपके साथ जा रहा है तो हो सकता है कि आप उनको देने के लिए दे दीजिएगा, खोने का टेंशन, हेराने का टेंशन, अगर आप दुकानदार वाले को देते हैं तो एग्जाम से ज्यादा आपको सामान का टेंशन रहेगा कि अरे भैया हमारा तो क्यों सोना के कंगने था, झुमके था, बालिए था, वो कहीं ना कहीं चोरी हो जाए, ठीक है। तो ये सब पहन के जाने का अनुमति नहीं दिया जाता है। मंगलसूत्र तक भी क्या किया जाता है, कहीं कहीं एग्जाम सेंटर पर क्या होता है कि उस पर टेप लगा देता है, ठीक है। और कहीं कहीं पे क्या करता है कि उसको जो है जान मतलब कि खुलवा ही देता है मंगलसूत्र तक का। और अब लड़के लोग बात करें, आप लोग समझ गए होंगे महिला लोग में अब पहन के क्या क्या जाना है तो जानते हैं, नॉर्मल कपड़ा को भी पहन के जा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इस भी, इसके लिए भी बहुत सारा कमेंट आता है कि सर क्या क्या पहन के जाना चाहिए कपड़ा में।
जीन्स टॉप वगैरह वगैरह जो होता है वो तो महिला लोग का ड्रेस के बारे में कुछ हमको समझ है नहीं, लेकिन जो भी कपड़ा होता है, कपड़ा कोई भी आप पहन के साड़ी हो या जो भी हो आप पहन के जा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पर नहीं होगा। लेकिन अच्छा ही कपड़ा जाए पहन के जाइएगा, नॉर्मल ड्रेस पहन के जाइएगा तो ज़्यादा अच्छी लगेगा, ज़्यादा बढ़िया लगेगा, क्योंकि आप गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं तो गवर्नमेंट हिसाब से पहन के जाइए, ज़्यादा ताम झाम वाला पहन के नहीं जाइएगा, ठीक है। अब आ जाते हैं लड़का लोगों के लिए, आ जाते हैं कि भैया आपको क्या क्या लेकर नहीं जाना चाहिए। तो आपको बकलस, बकलस जो होता है वो आपको नहीं लेकर जाना है, घड़ी नहीं लेकर जाना। कहीं कहीं तो ऐसा होता है, ये जो धागा देख रहे हैं तो हमारे हिंदू धर्म में लोग ये सब पहनते हैं, है ना, सब धर्म के लोग कुछ कुछ पहनते हैं, जानते ही होंगे। तो क्या होता है कि धागा को भी कटवा दिया जाता है, ये जो होता है रक्षा सूत्र धागा होता है, इसको भी कट, कटवा दिया जाता है कहीं कहीं पे। और डिक्लेयर बोलता भी आप स्टूडेंट हो ना तो ये सब करने का कोई जरूरत नहीं है। चैन पहन लिए, बकलस पहन लिए, घड़ी पहन लिए, टोपी लगा लिए, आप चश्मा भी पहन लिए, अगर पावर लेंस आपका चश्मा है तो बिल्कुल आप लेके जाइए, कोई दिक्कत आपका नहीं होगा। लेकिन अगर पावर लेंस चश्मा नहीं है तो आप लेकर नहीं जाइए। और कितना लोग टोपी लगा लेते हैं, तिरछा उर्छा वाला, इधर उधर वाला, तो भैया आपको जॉब करना है प्रभु, जॉब करना है ना, गवर्नमेंट जॉब में जा रहे हैं तो गवर्नमेंट जॉब वाला थोड़ा सा लक्षण तो लगना होगा, है ना, थोड़ा सा तो ये सब टिप टुप करने से नहीं ना होने वाला है। तो ये सब चीज़ को नहीं पहनिए। कंगना, वो क्या होता है, बकलस वगैरह होता है, घड़ी होता है, बेल्ट वगैरह, बेल्ट भी आपको खुलवा दिया जाएगा, इस सब बात को जान जाइए, बेल्ट भी आपको खुलवा दिया जाएगा। तो ये सब चीज़ आपको क्या कीजिए कि सब मोबाइल वगैरह तो नहीं लेकर जाना, ये सब जानते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस वगैरह तो लेकर जाना ही नहीं है, बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए, किसी को नहीं जाना है। और लेकर तो वहाँ जाने का अनुमति भी नहीं दिया जाता, क्योंकि चेकिंग दो तीन जगह, हम बताएंगे कि चेकिंग का क्या क्या प्रोसेस होता है, हम उस पर भी आएंगे। इस चीज़ को पहले समझ गए कि क्या क्या लेकर नहीं जाना चाहिए, क्या लेकर जाना चाहिए। बकलस, टोपी, कैप, चश्मा वगैरह ये सब कुछ नहीं लेकर जाना चाहिए। जूता वगैरह आप पहन के जा सकते हैं, चप्पल वगैरह पहन के जा सकते हैं, इसके लिए कोई दिक्कत कोई डाउट नहीं है। कोई भी कपड़ा वगैरह पहन के जा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब मेरे प्यारे दोस्तों हम आते हैं कि इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कहाँ कहाँ करते हैं। सबसे पहले आपको लोग को लाइन में लगा दिया जाएगा। लाइन में लगाने के बाद मेरे प्यारे दोस्तों क्या होता है कि चलिए यहाँ पर हम दिखा, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ना, देख लीजिए, ठीक है। तो इस तरह ये जो है देख रहे हैं लाइन में जैसे लगा, तो लाइन में आपको लगा दिया जाएगा। यहाँ पे स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे, लाइन में लगाने के बाद आपका आधार कार्ड मैचिंग करेगा। आधार कार्ड मैचिंग करने के बाद आप अंदर जाए, अंदर जाने के बाद आपको जो है गर्ल्स लोग होते हैं, गर्ल्स के लिए लेडीज लोग होती है, वो पूरा स्कैनिंग करके पूरा चेक करता है पूरे शरीर को, ठीक है। तो आप इतना देख लीजिए, हम तो एक टीचर हैं तो हम बढ़िया बात बता रहे हैं। गर्ल्स लोग का अगर कुछ गर्ल्स प्रॉब्लम होती है, जो आप बात जानते होंगे, गर्ल्स लोग सब जानती हैं, तो गर्ल्स प्रॉब्लम अगर आपके पास प्रॉब्लम हो गया, एग्जाम सेंटर पर जा रहे हैं कुछ ऐसा, तो आपको क्या करना है, तो वो बोल देना कि मैम ऐसी प्रॉब्लम है, तो वो आपको फिर भी वो आपको चेक करेगी, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, आप वहां पर चेक करवा लीजिएगा, जो भी होता है नॉर्मल गर्ल्स ही रहेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। बुरा लगे तो माफी चाहते हैं, लेकिन बताना जरूरी है, इसलिए हम बतला रहे हैं, ठीक है। अब अब आ जाती है चेकिंग आपको तीन जगह करेगा। उसके बाद आपको क्या करेगा, डायरेक्टली आपको एग्जाम सेंटर पर, एग्जाम हॉल में जैसे ही आप जाते हैं तो आपको बैठ सीट पर नहीं बैठ जाना है, बात को जान जाइए। वो आपको क्या करेगा, फिर आपको वहां पर फोटो खिंचाएगा, लाइव फोटो खिंचाता है, आपका थंब का थंब लेगा, और एग्जाम सेंटर में जैसे जाइएगा उस वक्त भी आपका थंब लेगा दोनों हाथों का, और बाहर निकलेगा उस वक्त भी लेता है दोनों हाथों का थंब का लेगा और फोटो खिंचाता है। तो दो बार वेरिफिकेशन करता है, एक बार एग्जाम हॉल में जाने से पहले और एक, एक बार एग्जाम हॉल से जब एग्जाम खत्म हो जाती है तो निकलने के बाद भी डायरेक्टली आपको निकल के नहीं आना है, आपको थंब दे के निकलना है और वेरिफिकेशन करके निकलना है। तो इस बात को आप समझ समझ रहे हैं मेरे प्यारे दोस्तों। और जिनका आप नाम पर आते हैं कि जिनका भैया नाम स्पेलिंग में गलत, गलती, गलती हो गया तो हम क्या करें, ए भैया तो सुन लीजिए पहले सब, सब सबसे बड़ी बात बताते हैं। आप गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं ना, आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आपको सीरियस होना पड़ेगा। इसमें एक एक चीज को देखा जाता है मेरे प्यारे दोस्तों। अगर आप सिर्फ कैटेगरी में गड़बड़ कर लिए हो ना तो फिर भी आपको प्रॉब्लम होगी, इस चीज को जान जाइए, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर भी हम बहुत बढ़िया वीडियो बनाएंगे, आप लोग बताइएगा। लेकिन आपका सबसे बड़ी बात बता देते हैं कि आपका अगर नाम का स्पेलिंग में गड़बड़ हो गया तो एडिट करने का ऑप्शन दिया था, लेकिन आप लोग नहीं किए होंगे तो बहुत आप लोग महान हैं, धन्यवाद इसके लिए। हम सबका वीडियो बना बना कर डालते रहते हैं, आप लोग देखते होंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हम सब्सक्राइबर के लिए बोलते नहीं है। अगर आपको यूजफुल लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन ऑन रखिए। अगर नहीं यूजफुल लगा तो क्यों सब्सक्राइब कीजिएगा भैया, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो सबसे बड़ी बात बता दिया, अब उनको क्या करना चाहिए जिनका डेट ऑफ बर्थ गड़बड़ हो गया है, जिनकी माँ मम्मी पापा के नाम में जो है स्पेलिंग में कुछ चीज़ जो है से मतलब कि मैच नहीं हो पा रहा है, गड़बड़ हो चुका है, मैट्रिक के मार्कशीट में कुछ है और जो एसएससी का एडमिट कार्ड है उसमें कुछ और है, तो आपको क्या करना चाहिए। तो आप, अगर आपका डेट ऑफ बर्थ ही गड़बड़ हो गया तो आप एग्जाम देने नहीं जाइए। बड़ी दुख के साथ हमको कहना पड़ रहा है कि आप एग्जाम देने तब नहीं जाइए, क्योंकि आप मैट्रिक का मार्कशीट को नहीं ना चेंज करवा सकते हैं, क्योंकि जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा आपका तो आपको मैट्रिक के मार्कशीट पे ही होता है सब कुछ, तो वो तो वहां पर आप चेक नहीं, नहीं करवा पाइएगा। इस बात को आप समझ रहे होंगे। बहुत गर्मी में मेरे प्यारे दोस्तों आप लोग के लिए वीडियो बनाते हैं, लेकिन आप लोग क्या करते हैं, लाइक भी नहीं करते हैं। वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए प्यारे दोस्तों, कि हो सकता है किसी का भला हो, भला कीजिएगा तो भला होगा आपके साथ। चलिए, तो सबसे अगर आपका डेट ऑफ बर्थ ही गड़बड़ हो गया तो आपको क्या करना है मेरे प्यारे दोस्तों, समझ गए कि आपको एग्जाम देने नहीं जाइए, क्योंकि आपको प्रवेश में जाने का अनुमति नहीं दिया, नहीं दिया जाएगा, क्योंकि डेट आधार कार्ड का, आधार कार्ड पे कुछ गड़बड़ तो आधार कार्ड को तो आप चेंज करवा सकते हैं, अपडेट करवा सकते हैं, लेकिन आप अगर एडमिट कार्ड पे ही गड़बड़ हो गया है तो नहीं जाइए, ठीक है। इसलिए बोले हैं मैट्रिक का मार्कशीट से, मैट्रिक के मार्कशीट से अगर मैच नहीं कर रहा है ना आपका डेट ऑफ बर्थ तो नहीं चाहिए। स्पेलिंग में अगर गड़बड़ हो गया तो क्या करना है, हो सकता है किसी का हल्का फुल्का स्पेलिंग में अगर गड़बड़ हो गया, वो कमेंट कीजिएगा तो हम आपको उसके बारे में बतला देंगे आप लोगों को। तो आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको हाफी डिपिट बनवाना पड़ता है, वो कोर्ट से जाकर हाफी डिपिट बनवाना पड़ता है, आपको कोर्ट जाना पड़ेगा, वो एडमिट कार्ड को लेकर जाना पड़ेगा और कोर्ट से जो है से आपको लिखकर थाना अध्यक्ष को लिखकर जो इसका प्रक्रिया होता है थोड़ा सा तो करना पड़ेगा आपको। ऐसा जॉब करना चाहते हैं, हवलदार बनने वाले हैं, एमटीएस का जॉब करने वाले हैं, तो आपको जाना पड़ेगा। वहां पर जाने के बाद आपको जो है से वो हाफ एफिडेविट तैयार करना पड़ेगा, हाफ एफिडेविट उसमें लगा कर देगा कोर्ट से, जो होता है ना, कोई वकील को पकड़िएगा तो वो आपको करके देगा, तो उसमें आपका जो है से सब कुछ लिखा हुआ रहेगा, जहां पर स्पेलिंग मिस, मतलब मिस हो गया है वो सब रहेगा लिखा, ठीक है। हो सकता है कहीं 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 क्या होता है कि कलेक्ट्रेट ऑफिस से भी बोलेगा साइन मोहर करवा ले, ले लीजिए, तो लेकिन जाकर वहां पर देखिएगा इसका प्रोसेस क्या है, वो आपको समझा देगा कि कैसे कैसे क्या होता है, तब आप एग्जाम दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं। अगर आपका डेट ऑफ बर्थ नाम में कुछ गड़बड़ हो गया है, अगर आप हाफ एफिडेविट बनवा के लगा लेते हैं तो एग्जाम दे सकते हैं। वही चीज़ आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के वक्त भी पेश करना पड़ेगा, कैटेगरी में गड़बड़ हो गया है फिर भी, ठीक है प्यारे दोस्तों। वीडियो अगर यूजफुल लगा होगा, अगर बात को समझ पाए, हाँ एक, एक और बात समझ आएगा, आप लोग को बैग लेके जाते हैं, मोबाइल बैग लेके जाते हैं, तो कितना एग्जाम सेंटर पे क्या होता है कि वहां पे रखने का अनुमति दिया जाता है कि भैया आप बैग मोबाइल को रखने का फ्री में, आपसे चार्ज नहीं लेगा। लेकिन कहीं कहीं पे क्या होता है कि रखने का व्यवस्था नहीं है, जगह नहीं है, और एग्जाम सेंटर क्या है कि वो रिस्क नहीं लेना चाहता है, तो कोई दुकानदार को आप दीजिएगा तो वहाँ सबसे बीस रुपया लेगा, आपका मोबाइल वगैरह सब कुछ आपको रख देगा, आपको टोकन वगैरह ऐसे करके देता है। पूरा जानकारी हम आपको दे दिए कि कैसे कैसे क्या क्या इसका प्रोसेस है मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है। अगर वीडियो आप मेरे प्यारे दोस्तों अच्छा लगा है तो कृपया करके निवेदन करते हैं आप सबसे, वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, शेयर जरूर कर दीजिए कि उस बच्चा तक वीडियो पहुंच जाए जो बच्चा इस वीडियो का तलाश में है और उनके पास ये वीडियो नहीं पहुंच पा रहा है, क्योंकि बहुत कम ऐसा टीचर है जो इस तरह का वीडियो बनाते हैं, इस तरह का अच्छी जानकारी देते हैं। क्योंकि देखिए हम तो एग्जाम सेंटर पर रहते हैं ना जी, हम रहते हैं तो हमको पता है कि वहाँ पर क्या क्या फेस करना पड़ता है बच्चे लोग को, इसलिए हम बतला रहे हैं आपको, इसलिए हम ऐसा जानकारी दे रहे हैं। नहीं तो हम ऐसा क्यों बोलते हैं, टीचर लोग से क्या है, सिर्फ पढ़ाते हैं बताते हैं तो उनका काम वो है, लेकिन हम अच्छी अच्छी जो भी जानकारी होता है उसके बारे में बता रहे हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर भी बताएंगे कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कैसे क्या होता है, कमेंट आप लोग जरूर कीजिए कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए Math Reasoning Study Point। मैं हूं प्रीतम राजा, आप सबको नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, जय हिंद, अपना ख्याल रखिए।